Hello everyone, welcome back to Exam Originals. मैं ऐश्वर्या स्वागत करती हूँ आप सभी का Exam Originals के ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पर। तो आज जो टॉपिक हम पढ़ने वाले हैं वो टॉपिक है आपका भारत की कृषि या भारत में कृषि पढ़ने वाले हैं। आज हम ये जो Indian Agriculture का टॉपिक पढ़ने वाले हैं, यहाँ से मेंस में क्वेश्चन आने की बहुत ज़्यादा संभावना होती है। किसी भी एक थ्री मार्कर, फाइव मार्कर, इलेवन मार्कर से आपसे क्वेश्चन पूछा जा सकता है। साथ ही साथ प्रीवियस ईयर क्वेश्चन में अगर देखा जाए तो एक ना एक से दो क्वेश्चन आ रहे हैं इस टॉपिक से, ठीक है। अब देखो, अगर मैं डायरेक्टली बात करूं तो मेंस में टॉपिक कहीं डायरेक्टली मेंशन नहीं है, लेकिन ये economy के टॉपिक से आपका रिलेट होता है Indian Agriculture, ठीक है। क्यों? क्योंकि भारत की अर्थव्यवस्था कहीं ना कहीं कृषि पर निर्भर है, तो सीधे सीधे टॉपिक है, ज्योग्राफी के अंतर्गत नहीं है, लेकिन फूड प्रोसेसिंग वाली जो इंडस्ट्री है वो यहाँ पर रिलेट होगी आपकी थोड़ी बहुत। और आगे हम बात करें तो आपका जो प्रीलिम्स में जो टॉपिक आ सकते हैं यहाँ से कभी क्वेश्चन पूछा जा सकता है, ठीक है। तो पहले मैं आपको टॉपिक चालू करने के पहले एक दो क्वेश्चन डिस्कस कर लेती हूँ जो क्वेश्चन पूछे गए हैं, उसके बाद टॉपिक पढ़ने में आपको और मजा आएगा, ठीक है। पहला क्वेश्चन जो आया गया है वो है भारतीय मानसून को या भारतीय कृषि, भारतीय कृषि को मानसून का जुआ क्यों कहते हैं या मानसून को जुआ क्यों कहते हैं, ठीक है, भारतीय कृषि के संबंध में। तो मानसून और कृषि वाला टॉपिक क्या होगा यहाँ पे रिलेट हो जाएगा। अगला टॉपिक भारतीय कृषि के पिछड़ेपन के क्या कारण है। अब देखो भारतीय कृषि के पिछड़ेपन के कारण है economy में लिखा हुआ है वो टॉपिक जो मेंशन किया गया है, लेकिन ज्योग्राफी और ज्योग्राफिकल उसके रीजन है, इसलिए हम उसे थोड़ा बहुत ज्योग्राफी में पढ़ेंगे। तो आपका यहाँ का टॉपिक वहां भी रिलेट हो जाएगा, ठीक है। अब देखो इंपॉर्टेंस बताती हूँ मैं आपको इस टॉपिक का। आपने मध्य प्रदेश के अंदर सर ने पढ़ाई होंगी आपको कई सारी किसानों के लिए योजनाएं, ठीक है। तो अगर कोई प्रॉब्लम है तो उसका सॉल्यूशन के लिए गवर्नमेंट ने क्या किया, योजनाएं बना दी। टॉपिक को आप रिलेट करेंगे एमपी को, ज्योग्राफी को, economy को, ठीक है। ये पीएससी में पढ़ने का तरीका होता है, ठीक है। चलो अगला क्वेश्चन क्या पूछा गया है, भारतीय कृषि की समस्याएं। इसके अलावा भाई भारत में किस किस प्रकार की कृषि की जाती है, भारत में फसल चक्र को समझाइए, ठीक है, या भारतीय कृषि के लिए की गए नवी जो वो नवीन प्रयास क्या है, इस तरीके के क्वेश्चन पूछे गए हैं। रबी की फसल क्या है, खरीफ की फसल क्या है, मिश्रित कृषि क्या होती है, फसल चक्र क्या होते हैं, ये क्वेश्चन पूछे गए हैं, ठीक है। तो चलिए बिना देर किए हम देखते हैं क्या क्या हम पढ़ सकते हैं इसमें। चलो भारत में कृषि हम पढ़ने वाले हैं। तेईस दिसंबर को।
तेईस दिसंबर को किसान दिवस मनाया गया था, जो कि चौधरी चरण सिंह जो जे थे उनकी जन्म दिवस जो रहता था, ठीक है। किसान दिवस याद रखिएगा, अन्नदाता के रूप में जैसे हम मानते हैं। देखें इसमें हमें क्या क्या पढ़ना है। देखो कृषि की डेफिनेशन, क्या खेती करना, भाई ये तो नॉर्मल बोलचाल में है, अगर हम इसकी टेक्निकल डेफिनेशन की बात करें तो देखें डेफिनेशन क्या है। हाँ जी, चलिए डेफिनेशन की बात कर लेते हैं। तो भूमि संसाधन, संसाधन क्या था? हर वो चीज जो आपको आर्थिक लाभ दे, मानव के लिए क्या हो, लाभदायक हो, वो संसाधन कहलाती है, ठीक है। तो भूमि संसाधनों का उपयोग करके फसलों का उत्पादन करना क्या कहलाता है? कृषि कहलाता है, ठीक है। भारत में कृषि की दृष्टि से एक महत्वपूर्ण, भारत जो है कृषि की दृष्टि से एक महत्वपूर्ण देश है। कृषि प्रधान हमारे यहाँ की अर्थव्यवस्था थी, लेकिन धीरे धीरे हम क्या हो रहे हैं अब कृषि को जो योगदान उसका कम करते हुए हम सेवा क्षेत्र की ओर बढ़ रहे हैं। इट मीन्स हम अविकसित देश से हम विकासशील देश में आए, विकासशील से अब हम जंप करना कहाँ चाह रहे हैं, विकसित देशों की श्रेणी में हम जंप करना चाह रहे हैं। इसकी दो तिहाई जनसंख्या जो है वो किस पर निर्भर है, कृषि कार्यों में संलग्न है। दो तिहाई कह दो, अब पचास प्रतिशत से ज्यादा कह सकते हैं, क्या हो गई आपकी आबादी कृषि में संलग्न, ठीक है। अब हम ये देखते हैं भारत में किस किस प्रकार की कृषि की जाती है, ठीक है। चलो इसको अपन इसको अपन बाद में पढ़ेंगे। चलो अलग अलग तरीके की कृषि की जाती है, कृषि को कुछ कुछ बोलते हैं, देख लो। गहन जीविका कृषि, गहन मतलब डेंस है ना। जब आप क्या करते हैं, इस प्रकार की कृषि उन क्षेत्रों में की जाती है जहां पर भूमि पर अधिक जनसंख्या दबाव होता है। गहन मतलब डेंस मतलब एक क्षेत्र में आप ज्यादा उत्पादन करना चाहेंगे, है ना। तो जहां पर भूमि पर क्या होती है, जनसंख्या मात्रा, जनसंख्या का दबाव अधिक होता है, मात्रा अलग, आपकी जो मांग है वो ज्यादा होती है, तो यहाँ पर क्या किया जाता है, यह श्रम गहन खेती है। ज्यादा लेबर लगाइए, ज्यादा निवेश कीजिए, ज्यादा से ज्यादा खाद्यान्न उत्पादन करने पर आप यहाँ पर बल दिया जाता है, ठीक है। अधिक उत्पादन के लिए अधिक मात्रा में अब रसायनों, है ना, निवेशों, सिंचाई का प्रयोग करना है, आपको ज्यादा प्रोडक्शन करना है, अच्छे बीज, ज्यादा श्रम, अच्छी सिंचाई पद्धति, अच्छे कीटनाशक उर्वरकों का क्या करना पड़ेगा, आपको प्रयोग करना पड़ेगा, ठीक है, समझ गए। तो गहन कृषि क्या होती है, जहां ज्यादा अधिक आबादी वाले क्षेत्रों में जब आप ज्यादा रसायनों का प्रयोग करते हुए, ज्यादा सिंचाई, अच्छी सिंचाई पद्धतियों का उपयोग करते हुए ज्यादा उत्पादन के लिए काम करते हैं, वो कहलाती है गहन कृषि, ठीक है। और जीविका मतलब आपने जीविकोपार्जन के लिए ज्यादा से ज्यादा धन कमाने के लिए आप कृषि कर रहे हैं यहाँ पर, ठीक है। आगे हम बात करें वाणिज्यिक कृषि। देखो वाणिज्यिक कृषि क्या होती है, पूरा एनसीईआरटी, एनसीईआरटी के अंतर्गत ये सब लिखा हुआ है।
हाँ, वाणिज्यिक कृषि की मैं बात करूं, ठीक है, कमर्शियल फार्मिंग जो है जिसे हम कहते हैं, इस प्रकार की कृषि के मुख्य लक्षण क्या होते हैं? आधुनिक निवेशों जैसे अधिक पैदावार करने के लिए बीज, अच्छे उच्च क्वालिटी के बीज चाहिए, रासायनिक उर्वरक चाहिए, कीटनाशक चाहिए, जिससे क्या होगा, आप उच्च पैदावार आप प्राप्त करेंगे। और ये जो वाणिज्यिक कृषि है आपकी अधिकतर पूरी आप व्यापारिक पर्पज से कर रहे हैं, जो आप प्रोडक्शन करेंगे आप ज्यादा से ज्यादा इसका धन कमाने के उद्देश्य से करेंगे। गहन आजीविका, गहन जीविका कृषि मतलब जब आप अपने जीविकोपार्जन के लिए आप अधिकतर खाद्यान्नों का उत्पादन इसमें आएगा, गहन जीविका कृषि में आएगा, ठीक है, जो आप वैसे उत्पादन करेंगे जो आपके जीवन जीने के लिए क्या हो, जरूरी हो, ठीक है। आगे देखें, उच्च पैदावार प्राप्त करना इसका मुख्य लक्ष्य होता है। कृषि के वाणिज्यीकरण का स्तर विभिन्न प्रदेशों में अलग अलग है। आप जैसे देखें केरला में वहां मसाले जो है वो वाणिज्यिक फसल है, है ना, मतलब मसाले उगाए और सीधे के सीधे उसे ज्यादा उत्पादन करेंगे, बेचना चाहेंगे, ठीक है। पंजाब में उन्होंने गेहूं चावल को क्या कर दिया है, वाणिज्यिक कर दिया है। पश्चिम बंगाल में जूट वहां की वाणिज्यिक खेती है, ठीक है। वहीं मध्य प्रदेश में मैं बात करूं, हमारे यहाँ का जो गेहूं है वो गहन खेती के अंतर्गत होता है। हमारे यहाँ हम खुद खुद भी उसे उत्पाद, खुद भी उसका कंज्यूम करते हैं और हम उसे बेच भी देते हैं। लेकिन ज़्यादा से ज़्यादा क्या करते हैं, खाद्यान्न फसल है, ज़्यादा से ज़्यादा आप खुद के इस्तेमाल के लिए या प्रदेशवासियों के इस्तेमाल के लिए वो क्या कर ली जाती है, प्रयोग कर ली जाती है, ठीक है। हरियाणा और पंजाब में चावल एक क्या है, वाणिज्यिक फसल है, ठीक है। परंतु उड़ीसा में एक जीविका फसल है। उड़ीसा के लोगों की मुख्य फसल ही क्या है, खाद्यान्न चावल है, तो वो ज्यादा इसका निर्यात विर्यात नहीं करेंगे। उनका ये है हम इतना प्रोडक्शन कर लें कि हमारे लिए हो जाए। और हरियाणा पंजाब साइड क्या है, ज्यादा से ज्यादा पैदावार करनी है कि हम ज्यादा से ज्यादा इसको बेच के क्या कर पाए, धन कमा पाए। तो वाणिज्यिक फसल और जीविका फसल में एक अंतर यह है, जीविका फसल अपने जीवन जीने के लिए उसका मुख्य लक्ष्य होता है कि हम इतना प्रोडक्शन तो जरूर कर लें कि हम उससे खुद की भरपाई कर पाए, और वाणिज्यिक फसल हम उत्पादन करेंगे सिर्फ और सिर्फ बेचने की दृष्टि से, ज्यादा से ज्यादा उत्पादन करेंगे, हमें क्वालिटी से मतलब नहीं है, हमें सिर्फ प्रॉफिट से मतलब है वाणिज्यिक कृषि में। Is it is it clear? ठीक है। अब आता है इसके, अब हम बात करें यहाँ पर गहन हो गई। अब भारत में हम बात करें कर्तन दहन और या झूम खेती, इसे कहते हैं स्लैश एंड बर्न। आप बो और जला दो, ठीक है। देखो इस कर्तन दहन प्रणाली स्लैश एंड बर्न में क्या होता है, किसान जमीन के एक टुकड़े पर उत्पादन करते हैं, अपने परिवार के भरण पोषण के लिए इन्होंने फसल उगाई, ठीक है, फसल उगा ली, ओके, अनाज एवं अन्य खाद्यान्न पदार्थ उगाते हैं। जब मृदा की उर्वरता कम हो जाती है तो क्या करते हैं किसान, उस भूमि के टुकड़े से स्थानांतरित हो जाते हैं। नहीं, अब ये भूमि हमें अच्छा नहीं, काम नहीं दे रही, तो अब हम उठ के दूसरी जगह चले गए, दूसरी जगह चला गए, दूसरी जगह गए तो क्या हुआ, दूसरा टुकड़ा साफ कर लिया। आप जो वन थे आपने वो सब वनों को काटा, दूसरे टुकड़े साफ कर लिए, वहां पे बोया, जब वो भूमि भी क्या हो जाएगी, आपकी अनुपजाऊ हो जाएगी, आप दूसरी जगह चले जाओगे, ठीक है। तो कृषि किस प्रकार में क्या होता है स्थानांतरण से, प्राकृतिक प्रक्रियाओं द्वारा। इनका मानना ये रहता है, जो भी ये लोग ऐसा करते हैं कि अगर हम एक दो साल यहाँ पे खेती नहीं करेंगे तो उसकी प्राकृतिक क्रियाएं क्या करेंगी, उर्वरता बढ़ा देंगी। हो सकता है ह्यूमस इकट्ठा हो जाए या और भी कई चीजें इकट्ठी हो जाए, है ना, जीव जंतु के अवशेष इकट्ठे हो जाए, भूमि की उर्वरता बढ़ जाए। अब आप समझ रहे हो उनका कारण क्या था। देखो दो कारण थे क्यों लोग ये स्लैश एंड बर्न चीज अपनाते हैं, क्यों लोग झूम कृषि करते हैं। ध्यान से सुनना। देखो <clears throat> देखो क्यों करते हैं झूम कृषि का मतलब सिर्फ ये नहीं था कि आप काट, आपने फसल बोई, काटी और जला दी। उनके दो तीन रीजंस थे। आदिवासियों में कई आदिवासी ऐसे हैं, स्पेशली अगर मैं बैगा की बात करूं या नॉर्थ ईस्ट के जो हमारी जनजातियां हैं, वो भूमि को अपनी माँ के समान मानते हैं, ठीक है। उन्होंने कहा नहीं यार, धरती माँ तो क्या हमारी माँ है, और जब आप जुताई करते हैं या है ना, जब हम निदाई गुड़ाई ये वाला काम करते हैं, मतलब आप जब आपको भूमि पर क्या चलाने होते हैं, हल चलाने होते हैं, तो उनकी मान्यता है कि भाई धरती हमारी माँ है और हम अपनी माँ के सीने पे चल, आप बिल्कुल हम कैसे अपने वो चला पाए, अपने यंत्र चला पाए। उन्होंने कहा हम इस भूमि को हमने काटा, अपना प्रोडक्शन किया और अब हम दूसरी भूमि ढूंढेंगे, है ना, दूसरी भूमि ढूंढेंगे। तो कई बार उस भूमि को ऐसे भी छोड़ जाते हैं या कई बार उस भूमि को क्या कर देते हैं, जला देते हैं, ठीक है। अब क्या होगा, या तो वो खुद ही व्यक्ति उस भूमि पर दोबारा आ जाए या कोई तीसरे व्यक्ति जो आदिवासी थे वो उस भूमि पर आ जाए और खेती करने लगे। दो कारण हो सकते हैं। तो झूम कृषि में, झूम कृषि को स्थानांतरित कृषि इसलिए कहते हैं कि एक स्थान को छोड़कर दूसरे स्थान पर चले जाते हैं, लेकिन कई क्षेत्रों में ऐसा होता है कि उस भूमि को जला देते हैं, ठीक है। तो अब देखो, अगर आपने जलाया तो दो रीजन हुए। एक आपका जो आपका कल्चरल रीजन था, जो आपका सामाजिक मान्यताएं थी, आपने उस कारण किया, ठीक है, कि हम भाई भूमि को हम निदाई गुड़ाई नहीं करेंगे, जलाएंगे और फिर से हमारी भूमि को वैसा कर लेंगे। लेकिन अब विडंबना ये आती है, ये सबसे बड़ी समस्या है वर्तमान की कृषि की, कि जब आप भूमि को जला देते हो तो उसमें रहने वाले छोटे-छोटे जो जीवाणु कीटाणु होते हैं, बैक्टीरिया होते हैं, छोटे-छोटे सूक्ष्म जीव होते हैं, केंचुए, जो कि मिट्टी की उर्वरा शक्ति के लिए, फर्टिलिटी के लिए बहुत ज़रूरी थे, वो पूरे क्या हो गए, नष्ट हो गए। तो आपकी मिट्टी जो आप अच्छे के लिए आप कर रहे थे वो मिट्टी क्या हो गई, पूरी तरीके से बेकार हो गई। साथ ही साथ पर्यावरण को काफी मात्रा में प्रदूषण होता है। एक कारण और हो सकता है कि जिन खेतों के ऊपर से हाई टेंशन लाइट जाती है, कई बार एक खेत में आग लगने के कारण उसके जो नियर बाय खेत होते हैं, जो आस पड़ोस के खेत होते हैं, वो भी क्या हो जाते हैं, पूरी तरीके से खराब हो जाते हैं, ठीक है। क्योंकि जंगल में जिस प्रकार जंगल में लगी आग बहुत फैलती है, उसी प्रकार खेतों में लगी आग भी क्या कर सकती है, बहुत फैल सकती है।
समझ में आया? तो झूम कृषि में क्या था कि भाई कृषि के स्थानांतरण के लिए आपको जगह चाहिए, एक जगह से आप दूसरी जगह शिफ्ट हो जाएंगे कृषि करने के लिए, ठीक है। तो कई बार ऐसा होता है कि भाई अगर आपने ऐसी भूमि को छोड़ के गए हो तो दो एक साल में उसकी उर्वरा शक्ति बढ़ जाएगी, है ना। चलो, विभिन्न भागों में इस प्रकार की कृषि को अलग अलग नामों से जाना जाता है। जैसे नॉर्थ ईस्ट में असम, मेघालय, मिजोरम, नागालैंड में इसे झूम कृषि कहते हैं, ठीक है। मणिपुर में क्या कहते हैं? पामलू, पामलू, पामलू। मणिपुर में क्या कहते हैं? पामलू। छत्तीसगढ़ के बस्तर जिले और अंडमान निकोबार में इसे दीपा कहते हैं, दीपा। बेवार मध्य प्रदेश में कहते हैं, बेवार या दहिया मध्य प्रदेश में कहते हैं। ये वाली चीज मैंने आपको एक दिन बता भी दी थी कि अलग अलग इनके क्या क्या नाम थे, राइट। तो इस चीज को आप वहां से कर लीजिएगा, ठीक है। चलिए आगे अपन बात करें, ये हो गए आपके कि किस तरीके की कृषि के भाई ट्रेंड चल रहे हैं, ठीक है। इसके अलावा अपन और भी देखेंगे कृषि के और क्या ट्रेंड्स हैं। देखिए, एक होती है विस्तृत कृषि, एक कृषि होती है विस्तृत कृषि। विस्तृत कृषि क्या होती है? जब आप बहुत बड़े आकार के क्षेत्रफल में काफी ज्यादा यंत्रीकरण के माध्यम से जब आप कृषि करते हैं, जैसे कि मान लीजिए कोई व्यक्ति कपास का प्रोडक्शन कर रहा है बहुत बड़े एरिया में, बहुत ज्यादा यंत्र वंत्र का यूज करके बहुत ज्यादा मैकेनिकल उसने बना दिया, तो इसे हम कहेंगे एक्सटेंसिव फार्मिंग या विस्तृत। बहुत ज्यादा आर्थिक उत्पादन की दृष्टि से काम किया जाता है। स्पेशली जो आपकी वाणिज्यिक फसलें होती हैं उनके लिए आप इसका प्रयोग करते हैं। जैसे कि अमेरिका जैसे विकसित देशों में, वैसे तो वहाँ के लोग खेती करने को बहुत ज़्यादा नहीं देंगे महत्व, लेकिन अमेरिका जैसे देशों में विस्तृत कृषि को करेंगे, ज़्यादा से ज़्यादा प्रोडक्शन करना है, ज़्यादा बड़े बड़े खेत के आकार होंगे, ज़्यादा निवेश होगा, ज़्यादा यंत्रीकरण होगा, जिससे हमारा क्या होगा, प्रोडक्शन भी काफ़ी मात्रा में बढ़ पाएगा। विस्तृत कृषि वाणिज्यिक कृषि के बाद है ना, बाद की बाद की एक लेवल है, ठीक है। एक्सटेंसिव फार्मिंग आप इसे कहते हो, ठीक है। देखो, एक होती है बागानी कृषि या रोपण कृषि। बागवानी अलग होता है, बागानी अलग होता है ना। बागानी या रोपण कृषि।
ये वो कृषि होती है जब आ, ना ऐसे बागान या खेत में, है ना, जब हम क्या करते हैं, किसी विशेष फसल की खेती करते हैं रोपाई करके या आप सीधे बीजों के माध्यम से, स्पेशली चाय, कॉफ़ी, मसाले जो होते हैं वो बागानी कृषि के माध्यम से किए जाते हैं, थोड़ी हाइट पे होते हैं, ठीक है। इसके अलावा ये जो है ये प्रॉपर वाणिज्यिक कृषि है आपका, इससे कई सारे उद्योगों उद्योगों का आधार होती है रोपण कृषि। इसके माध्यम से अपन एक काम ये और किया जाता है बागानी कृषि के माध्यम से, कृषि फार्म बनाते हैं, छोटे छोटे फार्म हाउस बना के खेती की जाती है। सेम उन्नत बीज होने चाहिए, उन्नत आपके पास यंत्र यंत्र होने चाहिए, उसके माध्यम से कृषि की जाती है। स्पेशली साउथ इंडिया में और नॉर्थ ईस्ट में कृषि की जाती है। चाय के बागान, काजू की खेती, ठीक है, नारियल के खेत, ठीक है, विशेष बाग बनाए जाते हैं, कृषि फार्म इस खेती के लिए बनाए जाते हैं, ठीक है। भारत में अगर हम बात करें तो चाय के बागान जो असम के लिए फेमस है, ठीक है। और एक चीज और कि इनसे प्राप्त जो उत्पाद हैं वो उद्योगों के लिए सीधा कच्चा माल होते हैं, जैसे कि चाय हो गई, है ना, या हम बात करें मसाले, तो जो सीधे उत्पाद मिला वो अगले उद्योगों के लिए सीधा कच्चा माल हो जाएगा, ठीक है, कोई प्रोसेसिंग प्रोसेसिंग की ज्यादा जरूरत नहीं पड़ती है, ठीक है। चलो अब आगे अपन बात करें जैविक कृषि। चलो जैविक कृषि और प्राकृतिक कृषि इसके बाद मैं और डिटेल में बता। चलो अब आगे हम देखते हैं शस्य प्रारूप, मतलब क्या पैटर्न है आपके फार्मिंग के, कृषि के क्या क्या पैटर्न हो सकते हैं। देखिए भारत में बोई जाने वाली जो फसलों को अनेक प्रकार से क्या खाद्यान्न और रेशे वाली फसलें, सब्जियां, फल, अलग अलग चीजें जो हैं सब शामिल की गई हैं यहाँ की खेती में। खाद्यान्न भी है, माया तिलहन फसलें भी हैं, दलहन फसलें भी हैं, रेशेदार फसलें, बहुत कई सारी प्रकार की फसलें हैं, ठीक है। अब अगर मैं बताना हो, इनको मैं डिवाइड करना हो तो हमने दो तीन तरीके से इन्हें डिवाइड किया हुआ है। देखें तीन शस्य ऋतुएं, ऋतुओं में कि भाई आप अलग अलग मौसम में अलग अलग खेती कर रहे हो, तो एक अन्य क्लासिफिकेशन बनाया मौसम का। पहला हो गया रबी, दूसरा हो गया खरीफ, तीसरा हो गया जायद। ठीक है, रबी, खरीफ और जायद की फसलें, ठीक है। देखें क्या होती हैं ये। हेलो, ठीक है, चलो रबी, खरीफ और जायद की फसलें हम देख रहे हैं। रबी क्या होती है, देखो याद करने का तरीका बता।
आप एक फसल याद रखना, आपको दूसरी याद हो जाएगी, ठीक है। अभी सर्दियों में जो चल रही है वो कहलाती है रबी की फसल, ठीक है। शीत ऋतु में अक्टूबर से दिसंबर के मध्य से बोया जाता है, यही अक्टूबर वाला सीजन चल रहा है, इस समय इसे बोएंगे। कब काटेंगे? ग्रीष्म ऋतु में अप्रैल से जून के बीच क्या कर लिया जाएगा, इसे काट लिया जाएगा। गेहूं, जौ, मटर, चना, सरसों क्या है मुख्य रबी की फसल। देखो याद करा, रबी मतलब सूर्य है ना, रबी मतलब सूर्य। सर्दियों में धूप अच्छी लगती है, सूर्य अच्छा लगता है, तो रबी फसल सर्दियों वाली फसल होती है, ठीक है। गेहूं, गेहूं के साथ आपने सुना होगा सरसों बोई जाती है, या अभी इस समय मक्के की रोटी और सरसों का साग चल रहा है, मतलब सरसों की वो भाजी आ जाएगी, तो सरसों भी किसकी फसल हो गई, ठंड की फसल हो गई, है ना। चलो चना, होले जिसे कहते हैं मध्य प्रदेश में, हरे वाले चने ठंड में आते हैं, ठंड की फसल है। ये कच्चे कच्चे हम खा लेते हैं, बाद में जब ये पक जाती है तो क्या बन जाएगी, अप्रैल अप्रैल तक ये सूख जाएगी, ये हमारी फसल हो जाएगी अगली, ठीक है। गेहूं आपने देखा होगा मार्च अप्रैल गर्मियों के समय आपके गेहूं आ जाते हैं, गेहूं की जो हम कहते हैं ग्राइंडिंग चालू हो जाती है, बीनना वानना है ना, ये वाला काम चालू हो जाता है। तो अभी बोया जा रहा है तब उसे क्या किया जाएगा, काट लिया जाएगा, ठीक है। पंजाब वगैरह में जो लोहड़ी होती है, फेस्टिवल होता है, जो कि होली के आसपास आता है, क्या आता है, नई फसल आने की खुशी मनाते हैं और उसे फेस्टिवल के रूप में मनाते हैं। तो उस समय गेहूं की बालियां चढ़ाई जाती हैं, हो गया मतलब नई फसल आई है, कोई कंफ्यूजन नहीं होगा। सरसों, गेहूं, गेहूं, सरसों, मटर और चना, चार फसलें आपकी किसकी हो गई, रबी की फसल, ठीक है। याद हो गया, रटना मत, थोड़ा सा इसको समझना, याद हो जाएगा। फसलें अब देखो, ये यद्यपि ये फसलें देश के विस्तृत भाग में बोई जाती हैं, ठीक है। आपका जो नॉर्थ इंडिया है वो रबी के लिए जाना, ध्यान रखिएगा, नॉर्थ इंडिया रबी की फसलों के लिए, ठीक है। उत्तरी एवं उत्तर पश्चिमी राज्य जैसे पंजाब, हरियाणा, हिमाचल, जम्मू कश्मीर, उत्तर प्रदेश जो है गेहूं और अन्य रबी की फसलों के लिए जाना जाता है। मैं अगर सरसों की बात करूं, मध्य प्रदेश, उत्तर प्रदेश बहुत सरसों होता है। यही कारण आपको एक चीज बता दूं, जो आपके मध्य प्रदेश के उत्तरी जिले होंगे, यहाँ पर खाने में भी सरसों के तेल का, तो सरसों की हांडी कहा जाता है। आपका चंबल प्रदेश इंपॉर्टेंट है, पूछा गया है, मध्य प्रदेश में सरसों की हांडी किसे कहा जाता है। चंबल का जो एरिया है सरसों की खेती बहुत ही क्या है, उपयुक्त है, ठीक है। पंजाब में ज्यादा से ज्यादा क्या भाई, गेहूं का उत्पादन, गेहूं और बात करें सरसों बहुत ज्यादा पंजाब में उत्पादित होती है, ठीक है। ये रही आपकी रबी की फसलें। चलो खरीफ की फसलें हम देखें। अच्छा एक चलो एक और चीज बताती हूँ, बसंत पंचमी नाम सुना है? बसंत पंचमी आएगी अभी फरवरी में आपके ना, फरवरी मार्च में। बसंत पंचमी, बसंत मतलब पीला कलर, पीला कलर क्या होगा, पूरी जो धरती है वो पीली पीली चादर ओढ़ लेगी। पीले के सरसों के फूल कैसे होते हैं, पीले होते हैं, ये इस तरीके के। आपको क्या सरसों की फसल पक जाएगी, क्या हो गई, बसंत आ गई, है ना। शीत ऋतु और बसंत ऋतु कहलाते हैं, ठीक है। चीजों को कनेक्ट करके पढ़ें ज्योग्राफी में।
चलो आगे देखते हैं अपन। देखो खरीफ की फसलें देखें, देश के विभिन्न क्षेत्रों में मानसून के आगमन के साथ बोई जाती हैं। मतलब खरीफ किसकी फसल है? वर्षा ऋतु की फसलें हैं। वर्षा ऋतु में सब चीजें खराब खराब हो जाती हैं कि नहीं होती? आपके कपड़े हो गए, है ना, फंगल फंगल इन्फेक्शन जैसी चीजें आ जाएंगी, है ना, कई सारे नुकसान हो जाते हैं। तो खरीफ खराब बरसात, है ना, इस तरीके से याद रख लेना। तो खरीफ की फसलें क्या हो गई? मानसून के आगमन के साथ बोई जाती हैं। कब काटेंगे? सितंबर अक्टूबर में काट भी लेंगे। जून जून में मानसून आया, जून जुलाई में बो दो, सितंबर अक्टूबर में क्या कर लो, काट लो। जो फसलें होती हैं वो तीन से चार महीनों में और कम, तीन महीनों में ऑलमोस्ट कंप्लीट हो जाती हैं, तीन से चार महीनों में। लेकिन तीन से चार महीने, तीन महीने जो एक ऑन एन एवरेज है वो उनके पकने का समय होता है, मैच्योर्ड होने का समय होता है। आगे काटना और जो खेतों को तैयार करने की जो प्रोसेस है किसान पहले और बाद में वो कर लेते हैं, ठीक है। तीन महीनों में फसल आपकी मैच्योर्ड हो जाती है, ठीक है। चलो सितंबर अक्टूबर में क्या कर ली जाती है, इसे काट ली जाती है, ठीक है। क्यों? क्योंकि अक्टूबर नवंबर में हम दूसरी फसल भी बोएंगे इसलिए काट लेते हैं, ठीक है। इस ऋतु में बोई जाने वाली जो मुख्य फसलें क्या होती हैं? चावल, मक्का, मक्का मतलब भुट्टे आते हैं फस, बरसात में, है ना, बरसात में भीगते हुए भुट्टे खाते हैं। चावल, अब चावल देखो कैसे कनेक्ट करेंगे, चावल ऐसी फसल है जिसको पानी बहुत चाहिए, तो भाई कोई पागल थोड़ी ना होगा जो गर्मी में बोएगा, मानसून में बोएगा ना, जब ऊपर से बारिश आ रही है तब आप क्या कर लो, चावल बोलो। चावल की फसल में बहुत ज्यादा पानी की आवश्यकता होती है। चावल की फसल जो जानी जाती है, चावल के जो खेत होते हैं, है ना, उन गैसों से, उन वहां से मीथेन गैस निकलती है आपकी, मीथेन, मीथेन गैस का प्रोडक्शन होता है, ठीक है, मार्श, ठीक। आगे हम बात करें ज्वार, बाजरा, तुअर, है ना, अरहर। अब देखो दाल चावल दोनों साथ के हैं, मूंग उड़द, सारी दालें आपकी, तुअर की दाल, उड़द की दाल, मूंग की दाल कब बोई जाती हैं? चावल के साथ, मतलब खरीफ में, ठीक है। कपास, अब कपास, जूट, जूट को भी बहुत पानी चाहिए होता है तो जूट भी तब बोया जाता है। मूंगफली ठंडों में आती है मूंगफली, है ना, मतलब ठंड के पहले आ जाती है मूंगफली, ठंडों के बरसात, ऑलमोस्ट बरसात के उस तरह आसपास मूंगफली आई रही रहती है, बरसात जाती जाती तब मूंगफली आ जाती है, तो आ गई आपकी मूंगफली। सोयाबीन, ठीक है, मूंगफली सोयाबीन दोनों तिलहन फसलें हैं। देखो दाल और तिलहन चावल सब उस समय हो रहा है। मक्का भी आपका उधर हो गया। ज्वार बाजरा मक्का की रोटी बनाई जाती है। चलो अब देखो याद कराएंगे। देखो दाल चावल, देखो खाने पीने की बात हो रही है ना, तो चावल हो गई, दोनों तीनों प्रकार की आपकी दाल हो गई, है ना। अब सर्दियों में काटी जाएंगी, सर्दियों में आपको मालूम है ज्वार बाजरा मक्का की रोटी खाते हैं, ठीक है। थोड़े मोटे अनाज होते हैं, तो मोटे अनाज भी कब बोए जा रहे हैं आपके? बरसात में। चूंकि एक बात बता दूं, मोटे अनाजों के लिए ज्यादा पानी की आवश्यकता नहीं होती, लेकिन फिर भी ये उस समय अच्छा इनका प्रोडक्शन होता है, इसलिए ये फसलें किसकी हो जाती हैं आपकी? खरीफ की फसलें हो जाती हैं, ठीक है, और मोटे अनाज।
और दो तीन आपके तेल, फली और सोयाबीन, ठीक है। जैसे अभी ये समय चल रहा है, है ना, अभी ये समय खरीफ की फसलों का समय है, तो आप पाएंगे या तो आपके जो भी जिनका कृषि होती है उन लोगों ने सोयाबीन बोया होगा या चावल बोया होगा, ठीक है। मतलब एक समय गेहूं का फसल लेंगे और एक समय किसकी फसल लेंगे हम, चावल की। इसे हम कहते हैं आपकी द्विफसल, इसे हम कह सकते हैं कि हम सभी जो मौसमों में हम क्या कर रहे हैं, कृषि कर रहे हैं, एक फसल चक्र अपना रहे हैं। अब देखना, जैसे ही आपने मूंगफली, जैसे ही आपने ये बोए, क्या ध्यान सुनना इस चीज को, बहुत इंपॉर्टेंट बता रही हूँ, तुअर और अरहर, मूंग, उड़द, ये जब आपने, ये आप किसकी दलहनी फसलें हैं, जब आप दलहनी फसलें बोते हैं अपने खेतों में तो आपकी मिट्टी की उर्वरा शक्ति बहुत अच्छी हो जाती है। और इसके बाद जब हम अगली फसल बोते हैं तो हमारी उस फसल में क्या होता है, प्रोडक्शन बहुत अच्छा होता है, क्योंकि कहीं ना कहीं हमारी मिट्टी में नाइट्रोजन बहुत अच्छी हो जाती है। मैंने आपको बताया था N P K the most important elements of the soil, ठीक है, बहुत जरूरी होते हैं इनके लिए। क्लियर हुआ चीजें, खरीफ की फसलें क्लियर हो गई, चलो आगे, ठीक है। तो अब क्या करते हैं, एक फसल चक्र अपना के क्या करते हैं किसान, रबी की फसल भी लेते हैं, खरीफ की फसलें भी लेते हैं, तो हो गया, हो गई डबल आमदनी, मतलब हम एक, एक साल में दो बार फसलें बोएंगे, ठीक है। चलो आगे, खरीफ और देखो जरा, मक्का है, पैडी है, चावल है, ठीक है, इधर बाजरा है आपका, इधर आपका ज्वार है, इधर आपका मैज है, ठीक है। मिलेट, एक चीज होती है मिलेट, मिलेट मतलब मोटे अनाज ही होते हैं, ठीक है, मिलेट मतलब मोटे अनाज। चलो आगे देखें, गेहूं, वीट की फसल है ना, ये बार्ली की फसलें, ठीक है, ये आपकी पीस हो गई, ये आपका ग्राम चना हो गया, ठीक है। अब हम बात करते हैं जायद की फसलें, ये बीज की फसलें आई, मतलब अब देखो अक्टूबर नवंबर, आपका आपने सितंबर अक्टूबर में आप उन फसलों को काट रहे थे, तो सितंबर अक्टूबर के बाद जो फसलें आई हैं वो कहलाएंगी आपकी, देखना, जायद की फसलें। रबी और खरीफ, देखो रबी आप कब बो रहे हो, रबी आपने कब बोई थी, नवंबर के, अक्टूबर नवंबर के आसपास, अक्टूबर से दिसंबर के बीच में, है ना, सितंबर अक्टूबर के बीच में आपने तो इन्हें काट लिया खरीफ को, तो जो बीच का टाइम बच गया ना, अक्टूबर बेस से आपका अक्टूबर वाला जो पीरियड, अक्टूबर से नवंबर वाला पीरियड, वो होता है जायद का पीरियड। देखो रबी और खरीफ की फसल, फसल ऋतुओं के बीच ग्रीष्म ऋतु में बोई जाने वाली फसलें होती हैं, इन्हें जायद की फसलें कहा जाता है। अच्छा, ये आपका एक तो अक्टूबर वाला सीजन हो गया, ध्यान रखना, एक तो आपका जो अक्टूबर वाला सीजन हो गया रबी और खरीफ, और एक सीजन जो आएगा जो आपका अप्रैल, जो आपका अप्रैल से जून जुलाई के बीच का पीरियड होगा, अप्रैल से जुलाई रबी है और खरीफ, ये रबी यहाँ पे खत्म हो गई, यहाँ पे खरीफ चालू हो जाएगा, तो ये वाला जो पीरियड है ये कहलाएगा जायद का पीरियड। देखें रबी और खरीफ की फसलों के बीच ग्रीष्म ऋतु में होने बोई जाने वाली फसलें जायद की फसलें कहते हैं। देखो ठेठ गर्मी आ गई अप्रैल मई जून, है ना, अब यहाँ पे हम वो फसलें बोएंगे जो हमें गर्मी में बड़ी अच्छी लगती हैं। ध्यान से सुनना, तरबूज, खरबूज आते हैं गर्मियों में, खीरा गर्मियों में चाहिए ना, कितना अच्छा लगता है ये मीठे मीठे बढ़िया पानी वाले फ्रूट्स खाना। सब्जियां, चारे की फसलें जो होती हैं वो क्या कहलाती हैं आपकी, जायद की फसलें कहलाती हैं, ठीक है। गन्ने की फसल जो होती है वो तैयार होने में लगभग एक साल लगता है, मतलब जो व्यक्ति गन्ना बो रहा है वो एक साल तक बो के आराम करेगा, एक साल बाद क्या होगी हमारी फसल तैयार होगी। में आ गया जायद की फसलें आपकी किसके अंदर आ गई, ये खरबूज, करेला, तरबूज, ये आपकी गर्मी वाली फसलें हैं, ठीक है, गर्मी वाली फसलें हैं ये आपकी। चलो जी, अब अपन एक बात करते हैं। चलो, इस तरीके के क्वेश्चन पूछे गए हैं, इस तरीके से इन चीज़ों को करना है। आगे मैं ये जो बता रही हूँ ये आपके हर एग्जाम के लिए ये टॉपिक इंपॉर्टेंट है, बार बार यहाँ से पूछे गए हैं फलानी कृषि को क्या कहते हैं और अलग अलग कृषि को क्या कहते हैं, ध्यान से सुनना। देखो, कई सारी क्रांतियां, क्रांति कही गई है, क्रांति मतलब एकदम ड्रास्टिकल चेंज करना है, वो होता है क्रांति, ठीक है। तो देखो क्या क्या क्रांति की गई है। पहले, सबसे पहले हुई थी आपकी हरित क्रांति। कौन सी क्रांति? हरित क्रांति 1966 के आसपास, ठीक है। हुआ क्या, हरित क्रांति के माध्यम से पंचवर्षीय योजनाओं में एक चीज शामिल की गई, वो चीज थी कि अब हमें करना है ज्यादा से ज्यादा प्रोडक्शन, ज्यादा से ज्यादा प्रोडक्शन करने के लिए अच्छे यंत्र, अच्छे बीज, अच्छे उर्वरक और कीटनाशकों का प्रयोग करके पंजाब हरियाणा वाले क्षेत्र में हरियत मतलब हरियाली का बहुत ज़्यादा एकदम बम्पर पैदावार करनी थी, ज़्यादा से ज़्यादा खाद्यान्न उत्पादन करने के लिए लाई गई थी। और ड्रास्टिकल चेंज हुआ उस समय भारत में, हमारा जो प्रोडक्शन था, खाद्यान्न का उत्पादन था, वो बहुत ज़्यादा बढ़ा, बहुत ज़्यादा बढ़ा। लेकिन एक ड्रॉबैक के रूप में क्या आया, मिट्टी की गुणवत्ता का ह्रास होना, क्योंकि अब किसानों को मतलब क्या था, पैसा कमाना है, हमें कोई गुणवत्ता से मतलब नहीं है, हमें ज़्यादा से ज़्यादा गुणवत्ता नहीं, हमें ज़्यादा से ज़्यादा पैसे कमाने पे अब हमें फोकस करना रहा उस समय। तो पंजाब हरियाणा के क्षेत्र में हरित क्रांति बहुत फूली फली, बहुत ज़्यादा प्रोडक्शन बढ़ा, बहुत लोगों को रोजगार मिला, लेकिन वहाँ की जो मिट्टी थी उसकी उर्वरा शक्ति धीरे धीरे क्या होती गई, खत्म होती, ठीक है। ये एक बहुत बड़ा विडंबना है भारत की कि आपका ये वाला जो क्षेत्र है पंजाब हरियाणा, ये वाला क्षेत्र, और मैं बात करूं यूपी वाला क्षेत्र भी, क्यों अब इतनी ज़्यादा बीमारियां बढ़ रही हैं, क्यों ज़्यादा आपको दिल की समस्याएं उत्पन्न होने लगी हैं, हृदय संबंधी और कैंसर जैसी बीमारियां क्यों बढ़ने लगी हैं, क्योंकि अब हमारे शरीर में बहुत मात्रा में ये केमिकल पहुंच रहा है फसलों के माध्यम से। ज़्यादा प्रोडक्ट, ज़्यादा से ज़्यादा प्रोडक्शन बढ़ाने के लिए हम क्या करते हैं, दे केमिकल, बहुत केमिकल डालो, है ना, फसलें चमकदार होनी चाहिए, ये होना चाहिए, लेकिन आपने उस केमिकल के चक्कर में जो उसकी आंतरिक खूबसूरती क्या कर दिया, खत्म कर दिया, और आप एक जहरीली फसल खाने के लिए क्या हो गए, रेडी हो गए। समझ गए? अब चलो हम देखते हैं कौन सी खेती किससे संबंधित, ठीक है।
देखिए पहली है रजत क्रांति। रजत मतलब, रजत मतलब होता तो सिल्वर है, है ना। देखो सिल्वर, सिल्वर रिवॉल्यूशन की हम बात करें, अंडा एवं मुर्गी पालन से संबंधित थी आपकी रजत क्रांति, ठीक है। अब इनमें अंडे, अं-, ज्यादा से ज्यादा अंडे प्रोडक्शन को बल दिया गया, अच्छी किस्म की मुर्गियां जो अंडे देती हैं, है ना, इस तरीके से काम किया गया। भूरी क्रांति, भूरी मतलब ब्राउन, ये जो थी मुख्यतः आपके उर्वरक उत्पादन से संबंधित रही है। उर्वरक के साथ साथ ऊन और सीमेंट उत्पादन के लिए भी क्या चलाई गई थी, भूरी क्रांति चलाई गई थी। आगे मैं बात करूं नीली क्रांति की, नाम से लग रहा है नीली मतलब मत्स्य उत्पादन से संबंधित थी। पानी में, आपके पानी में मत्स्य उत्पादन के लिए ये नीली क्रांति चलाई गई थी। श्वेत क्रांति, व्हाइट रिवॉल्यूशन किससे संबंधित होगा, दुग्ध उत्पादन से संबंधित होगा। डॉक्टर वर्गीस कुरियन जो थे, इन्होंने ज्यादा से ज्यादा दुग्ध उत्पादन के लिए क्रांति को, इस क्रांति का वो शंखनाद किया था। एक सबसे अच्छी चीज बता दूं मैं आपको कि इस क्रांति का लग, इस क्रांति का एक इम्पैक्ट ये पड़ा कि भारत में कई सारी सहकारी इंडस्ट्रीज दुग्ध उत्पादन के लिए चालू हो गई, जैसे अमूल, आनंद, है ना, सांची, ये हमारी जो थी इस वाइट रिवॉल्यूशन के ही रिजल्ट के रूप में वो सामने आई। अच्छी किस्म के जो दुधारू पशु पशु होते हैं, है ना, एनिमल हस्बेंड्री जो होते हैं, गाय भैंस, इनका प्रोडक्शन बहुत ज़्यादा, ज़्यादा से ज़्यादा इनका क्या, इनकी नस्ल सुधार का काम किया गया था इस दौरान, ठीक है। दुग्ध उत्पादन से संबंधित कौन सी थी आपकी, श्वेत क्रांति थी। डॉक्टर वर्गीस कुरियन, याद रखना, दुग्ध क्रांति के जनक कहे जाते हैं, मिल्क मैन ऑफ इंडिया के नाम से हम इन्हें कह सकते हैं। आगे क्रांति देखें, पीली क्रांति। पीला मतलब येलो, येलो किसके लिए, तिलहन उत्पादन के लिए। तेल, तेल पीले दिखते हैं, सब सारे तिल ऑलमोस्ट पीले दिखते हैं, तो ये तिलहन उत्पादन से संबंधित थी आपकी पीली क्रांति। पीला और अंडा में कंफ्यूज मत होना, क्योंकि अंडे का अंदर वाला भाग भी पीला होता है, कंफ्यूज मत होना। पीले से संबंधित थी आपकी रजत क्रांति, ठीक है। चलिए आगे चलो, कृष्ण क्रांति। कृष्ण मतलब ब्लैक। कृष्ण क्रांति जो संबंधित थी वो पेट्रोलियम उत्पादन से थी। पेट्रोलियम को कहते हैं ब्लैक सोना, ब्लैक सोना पेट्रोलियम, ठीक है। हरित क्रांति किससे हो गई, ग्रीन रिवॉल्यूशन, फसल उत्पादन से ज्यादा से ज्यादा हमें प्रोडक्शन, खाद्यान्न उत्पादन करना था आपके हरित क्रांति में। गुलाबी क्रांति, गुलाबी किससे संबंधित थी आपकी, झींगा मछली के उत्पादन से थी। झींगा मछली है ना, हल्की सी पिंकिश जैसी झींगा मछली के उत्पादन से थी आपकी गुलाबी क्रांति, ठीक है। गुलाबी के साथ ही पहले देखो लाल क्रांति, इंद्रधनुष अभी हम आ रहे हैं। लाल क्रांति जो थी टमाटर और मांस के उत्पादन से संबंधित थी, टमाटर और मांस के उत्पादन से संबंधित थी। गुलाबी क्रांति को प्याजी कलर से कंफ्यूज मत होना, नहीं तो बोलो प्याज से संबंधित थी। गुलाबी जो थी वो झींगा मछली के उत्पादन से संबंधित थी, ठीक है। चलो आगे।
इंद्रधनुषी क्रांति की बात करूं, सतरंगी, संपूर्ण कृषि क्षेत्र से के विकास से इंद्रधनुष क्रांति के माध्यम से संपूर्ण ओवरऑल कृषि के विकास करने की बात कही गई, ठीक है। चलिए आगे, सुनहरी क्रांति, गोल्डन रिवॉल्यूशनरी की, गोल्डन रिवॉल्यूशन की मैं बात करूं, फलों के उत्पादन से संबंधित थी आपकी सुनहरी क्रांति। ज्यादा से ज्यादा फलों का उत्पादन किया जाए आपकी किस क्रांति के माध्यम से, गोल्डन गोल्डन रिवॉल्यूशन के माध्यम से, ठीक है। खाद्यान्न श्रृंखला, आप देखो एक अलग क्रांति इन्होंने पैदा कर दी। खाद्यान्न श्रृंखला क्रांति, फूड चेन रिवॉल्यूशन क्या था कि अब हम फूड चेन बनाएंगे, फसलों को सड़ने से बचाने के लिए कोल्ड स्टोरेज, अलग अलग कई सारे चेन श्रृंखला का निर्माण किया गया खाद्यान्न फलों एवं सब्जियों को सड़ने से बचाने के लिए। Is it clear? समझ में आया इतना? चलो आगे बात करें अपन। हरित क्रांति का जो एक शब्द प्रयोग किया गया था, हरित क्रांति शब्द का प्रयोग किया था डॉक्टर विलियम गॉड ने। डॉक्टर विलियम गॉड जो थे, विलियम गॉड ने अमेरिका के व्यक्ति थे, इस व्यक्ति ने हरित क्रांति शब्द का प्रयोग किया था सबसे पहले, ठीक है। हरित क्रांति का सबसे ज्यादा प्रयोग, सबसे पहले प्रयोग किया था इस शब्द का इन व्यक्ति ने, ठीक है। चलो आगे अपन बात करें। कुछ फैक्ट्स मैं आपको वो बताऊंगी कि भारत में कितनी कैसी क्या कृषि वृषि की जाती है, ठीक है। इंट्रोडक्शन में काम आ सकता है। भारतीय अर्थव्यवस्था की रीढ़ है आपकी कृषि। क्यों? क्योंकि हमारे यहाँ की ज़्यादा पॉपुलेशन इसी काम में लगी हुई है और प्राचीन काल से स्वतंत्रता के बाद से ही एक ये वो इंडस्ट्री थी जिसने हमें क्या, जिसने हमें क्या किया था, रोजगार देने का काम किया था, ठीक है। भारत में सिंधु घाटी सभ्यता के दौर से कृषि आप देखेंगे जौ की खेत, जौ के अवशेष मिले थे, है ना। या कृषि और पशुपालन हमारे वैदिक सभ्यता का भी क्या था, एक प्रमाण था, ठीक है। भारत की कुल क्षेत्रफल का लगभग इक्यावन प्रतिशत जो भाग है उस पर कृषि की जाती है। सिर्फ चार फीसदी पर चारागाह है, चारागाह मतलब चरने के लिए जगह है। इक्कीस फीसदी पर वन है और चौबीस फीसदी क्या है आपकी बंजर भूमि है, ठीक है। इक्यावन परसेंट में खेती कर रहे हो, चार परसेंट क्या है आपकी चारागाह है, चौबीस इक्कीस परसेंट आपके वन है और चौबीस परसेंट क्या है बंजर है, बंजर भूमि पर उद्योग लगा लो, ठीक है। देश की कुल श्रम शक्ति का, अब आपका जो लेबर है, लेबर कितनी लेबर, लगभग बावन परसेंट लेबर किस में लगी है, कृषि कार्यों में लगी है। आप देखेंगे यूपी बिहार सहित कई छोटे जो गरीब राज्य हैं, या हम बात गरीब तो नहीं कहूंगी, बीमारू राज्य हैं, उनकी जो पॉपुलेशन है किन कामों में लगी हुई है, खेतीहर मजदूरों के रूप में लगी हुई है, ठीक है। वो बात अलग है कि अब इन खेतीहर मजदूरों को भी एक अच्छा पेमेंट मिलता है, लेकिन ये, ये जो काम होता है सीजनल काम होता है, ठीक है, मौसमी काम होता है। आगे मैं बात करूं।
2004-5 में भारत के निर्यात में कृषि और संबंधित वस्तुओं का अनुपात लगभग 40 परसेंट रहा था। 40 परसेंट आप कृषि से उत्पन्न चीजों का क्या करते थे, निर्यात करते थे। ठीक है, विश्व में चावल उत्पादन सबसे ज्यादा हो गया आपका चीन का, देख लो चावल चीन याद हो जाएगा, भारत का दूसरा स्थान है पूरे वर्ल्ड में। ठीक है, खाद्यान्नों के अंतर्गत आने वाला लगभग 47 परसेंट भाग पर भारत में खेती की जाती है, है ना, मतलब भारत में जो जितनी खेती कर रहे हो उसके 47 परसेंट भाग पर हम क्या कर रहे हैं, चावल की खेती कर रहे हैं। इसलिए तो जो आपके साउथ के राज्य हैं वहां पर चावल को इतना ज्यादा महत्व दिया जाता है। मतलब भारत में सबसे ज्यादा क्या होती है, चावल होता है। अब मैं आपको बताऊं, पहले आपके यूपी और पंजाब हरियाणा में पहले चावल की खेती ज़्यादा नहीं होती थी, लेकिन इन नहरों के कारण और बहुत ज़्यादा उर्वरकों और इनके कारण भी क्या करने लगे हैं, अब आप हर राज्य भी क्या करने लगा है, चावल की खेती करने लगा। ठीक है, चावल की खेती। चलिए आगे हम बात करें भारत में हरित क्रांति। देखो ये वाला इफेक्ट आपका इंपॉर्टेंट है। भारत में हरित क्रांति लाने का जो श्रेय है <clears throat> वो एम एस स्वामीनाथन को दिया जाता है, इंपॉर्टेंट है। भारत में स्वामीनाथन को दिया जाता है आपके सड़सठ अड़सठ में, है ना, 1967 और 68 में ये जो थी ये चीज प्रारंभ की गई थी। ठीक है, विश्व में गेहूं उत्पादन में चीन के बाद भारत का है, मतलब हम दोनों में क्या है सेकंड नंबर पे, पहले में दोनों में चीन ने बाजी मार ली। देश के कुल कृषि योग्य भूमि के कितने पर, पंद्रह, सिर्फ पंद्रह प्रतिशत भाग पर क्या की जाती है, गेहूं की जाती है, और 47 परसेंट भाग पर क्या की जाती है, चावल किया जाता है। परंतु अभी भी कोई आपसे इन जनरल पूछेगा ना तो आप सबसे ज्यादा गेहूं ही बोलोगे, है ना। नॉर्थ इंडिया में गेहूं का चलन है, लेकिन साउथ में तो क्या है, गेहूं का चलन, आपके चावल का चलन ज्यादा है। साउथ है क्या, आप सीधे आप इधर चले जाएं, पश्चिम बंगाल, उड़ीसा, छत्तीसगढ़ से आपका चावल का ट्रेंड चालू हो जाएगा। क्यों, अब क्यों चावल की खेती हो रही है? मिट्टी, वहाँ की मिट्टी जो है वो चावल के लिए उपयुक्त है। वहाँ का जो क्लाइमेट है ह्यूमिड वाला, चावल के लिए ह्यूमिड नमी चाहिए मौसम में। आपके यहाँ तो नॉर्थ भारत में तो बहुत ही गर्मी पड़ती है, नमी कहाँ मिलेगी आपको? साउथ के राज्यों में मिलेगी। इसलिए चावल की खेती के लिए बहुत ही उपयुक्त माने जाते हैं। ठीक है, चलो आगे अपन बात करें। ये वाली बात आपकी हो गई है। अच्छा, ये वाली बात देखें, देश में गेहूं के उत्पादन में उत्तर प्रदेश का प्रथम स्थान है, सबसे ज्यादा गेहूं उत्पादन यूपी में। लेकिन हम प्रति हेक्टेयर उत्पादन की बात करेंगे, पर हेक्टेयर कहाँ, पंजाब में ज्यादा आपका गेहूं उत्पादन होता है। ठीक है, हरित क्रांति का सबसे अधिक प्रभाव गेहूं और चावल की खेती में पड़ा था, बहुत ज्यादा इनका प्रोडक्शन हुआ था, परंतु चावल की तुलना में गेहूं के उत्पादन में क्या हुई, ज्यादा वृद्धि हुई। गेहूं का उत्पादन कंपैरेटिवली हरित क्रांति के माध्यम से अधिक मात्रा में किया गया था। ठीक है, चलो।
आगे देखें, आ, ये कुछ कुछ इंपॉर्टेंट चीजें हैं, जैसे चावल सबसे ज्यादा कहाँ होता है? पश्चिम बंगाल और उत्तर प्रदेश में होता है, ना कि तमिलनाडु, कर्नाटका। अच्छा, ये वाला जो डेटा है ना, जब आप एग्जाम देंगे, अभी मैं आप लोगों के लिए बता रही हूँ, स्पेशली जो 2022 का, दो, जो मतलब 2021 के मेंस के एग्जाम देने वाले हैं या जो 22 के में बाद में मेंस देंगे, ये वाला जो आपका डेटा है ये आर्थिक सर्वेक्षण में हर साल नया डेटा आता है। तो इस डेटा को अगर आपके एग्जाम के पहले अगर आर्थिक सर्वेक्षण हुआ है तो एक बार चेक करना पड़ेगा, क्यों? क्योंकि ये जो है कौन फर्स्ट पे कौन सेकंड में, ये डेटा हर साल बदलता रहता है। तो एक बार जब आर्थिक सर्वेक्षण आएगा मैं उस चीज़ को शेयर कर दूंगी। आर्थिक सर्वेक्षण से ये डेटा एक बार आपको क्या करना पड़ेगा, चेक करना पड़ेगा। ऐसा तो नहीं कि और कोई राज्य अब नंबर वन पे आ गया और अभी जो एग्जिस्टिंग था वो नंबर टू पे आ गया, इसलिए अभी आप मोटा मोटे रूप से याद रख लें, लेकिन आर्थिक सर्वेक्षण के बाद हम इसे एक बार और टैली करेंगे, ध्यान रखना, ठीक है। देखें चावल कहाँ हो गया, पश्चिम बंगाल में ज्यादा और यूपी में ज्यादा हो गया। गेहूं की बात करें उत्तर प्रदेश में और पंजाब में, उत्तर प्रदेश में बाय एरिया वाइज ज्यादा और पर हेक्टेयर जो होता है वो पंजाब में ज्यादा उत्पादित किया जाता है। ज्वार की बात करूं महाराष्ट्र में और कर्नाटका में ज्यादा हो गया ज्वार, ठीक है। बाजरा गुजरात, बाजरा गुजरात है ना, जरा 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 है ना। राजस्थान राज जरा, राज जरा, गुजरात और राजस्थान में क्या हो गया, बाजरा। भाई देखो सूखा ये भी है, सूखा ये भी है, बाजरे को ज्यादा पानी की जरूरत नहीं पड़ती, इसलिए दोनों यहाँ किए जाते हैं। दलहन की बात करूं, दालें मध्य प्रदेश में, मूंग, तुअर, उड़द है ना, मध्य प्रदेश, उत्तर प्रदेश, ठीक है। चलो तिलहन, भाई तिलहन सोयाबीन प्रदेश है, हम मूंगफली का बहुत होता है, सरसों का तेल होता है, तिलहन फसलों में मध्य प्रदेश नंबर वन पर है, उसके बाद गुजरात आता है, ठीक है। जौ की बात करें, जौ और हो गया आपका उत्तर प्रदेश, जौ हो गया उत्तर प्रदेश। जौ और ज्वार में अंतर होता है, जौ और ज्वार में अंतर होता है। जौ जो है वो का क्या हो गया आपका, जौ और ज्वार, शायद जौ और ज्वार अलग अलग होता है। जौ ना ऐसा दिखता है धान की दिखता है जौ, धान की जो ना बाली, धान का चावल दिखता है उससे दिखता है, उसके साथ कवर होता है। जो आप देखेंगे हवन कुंड, जो हवन वगैरह सामग्री में जौ का सकते हैं। जौ हो गया यूपी में और राजस्थान में, इतना ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है। गन्ना इंपॉर्टेंट है, उत्तर प्रदेश गन्ना बहुत इंपॉर्टेंट है। गन्ने में, गन्ने से गुड़ बनाया जाता है, शक्कर बनाई जाती है, इसलिए यूपी में कई सारे गुड़ उद्योग आपको देखने को मिल जाएंगे, ठीक है। मूंगफली हम बात करें गुजरात।
मूंगफली गुजरात में है। चाय असम और वेस्ट बंगाल है ना, असम तो चाय के बागान और वेस्ट बंगाल दार्जिलिंग में भी, दार्जिलिंग पश्चिम बंगाल में आता है, यहाँ पर भी काफी मात्रा में आपको चाय देखने को मिलेगी। कहवा कॉफी कर्नाटका, कर्नाटका में इतने टाइप की कॉफी कॉफी की जाती है, रोबस्टा है ना, और अमेरिकानो, बहुत प्रकार की कर्नाटक में चाय की खेती की जाती है। वेस्टर्न घाट है, अच्छा खासा पानी है, मिट्टी अच्छी खासी लेटराइट मिट्टी मिल जाएगी। कपास की मैं बात करूं, सूती वस्त्र उद्योग कपास मुंबई, सूरत है ना, मुंबई गुजरात में आपको कपास की खेती देखने को मिलेगी। यही कारण है इन दोनों क्षेत्रों में सूती वस्त्र उद्योग क्या होते हैं, अधिक मात्रा में इनका संकेंद्रण देखने को मिलेगा। ठीक है, रबर हम बात करें, रबर जो है, रबर केरला और तमिलनाडु में होती है, रबर की खेती की जाती है। खुद के जो पेड़ में एक लेक्टस निकलता है वहां से बनता है रबर। जूट पटसन एक रेशेदार फसल होती है, पश्चिम बंगाल में ही जूट उत्पादन ज्यादा होता है, पटसन भी आपका यहीं होता है। ठीक है, तंबाकू मोस्ट इंपॉर्टेंट, तंबाकू, तंबाकू जो है आंध्र प्रदेश और गुजरात, आंध्र प्रदेश में काफी मात्रा में तमिल आपका तंबाकू का प्रोडक्शन किया जाता है। काली मिर्ची की अगर हम बात करें, मसाला है केरल है ना, काली, इसको यवन प्रिय कहते थे क्योंकि ये जो यवन आए थे वो आपके यहाँ से ये लेके गए थे, और पुर्तगाल वगैरह भी आपके यहाँ से केरल से क्यों इतने वो लोग आकर्षित हुए, उनके पास मसाले नहीं थे। भाई मसाले तो सबको पसंद होते हैं, मसाले आपके विदेशी राज्यों में भी और हम बहुत निर्यात भी वर्तमान करते हैं। केरला काली मिर्च ध्यान रखना, केरल कर्नाटक पुडुचेरी में आपके यहाँ पे काली मिर्ची होती है। हल्दी की मैं बात करूं तो आंध्र प्रदेश की, आंध्र प्रदेश और तमिलनाडु में काफी एरोड हल्दी आपने सुना होगा, जीआई टैग मिला हुआ है। आंध्र प्रदेश और तमिलनाडु की हल्दी बहुत फेमस है। ठीक है, कंधमाल की हल्दी उड़ीसा, एरोड की हल्दी तमिलनाडु, एरोड को तो पीत नगरी कहते हैं, पीली नगरी हल्दी के कारण। ठीक है, ये दोनों तीनों राज्य बहुत फेमस हैं। अब आप इस चीज को समझेंगे कि यहाँ क्या हो रहा है, ये क्षेत्र उसलिए फेमस है, तो डेफिनेटली पंजाब के जैसे कि आ, अगर जहां जहां क्या हो रहा है, अच्छी फसल उत्पादित हो रही है, मतलब डेफिनेटली एक कारण बन सकता है कि वहां उस फसल को क्या मिला हो, जीआई टैग मिला हो, किसी ना किसी रूप को क्या मिल गया हो, जीआई टैग मिला हो। जैसे मैं बात करूं बालाघाट में चावल बहुत होता है मध्य प्रदेश में, तो बालाघाट के चिन्नौर चावल को क्या मिल गया, जीआई टैग मिल गया। बिहार में चावल होता है तो वहां के कतरनी चावल को क्या मिला हुआ है, जीआई टैग मिला है। असम की चाय को दार्जिलिंग, दार्जिलिंग की जो चाय है उसको जीआई टैग मिला है। मतलब कोई प्रोडक्शन विशेष क्षेत्र में हो रहा है, उसकी विशेष क्या है, कैरेक्टरिस्टिक्स है, विशेष विशेषता है, तो क्या मिल जाएगा उसको। कनेक्ट करेंगे जीआई टैग को और इनको, ठीक है। आपकी एरोड हल्दी को जीआई टैग मिला है, उड़ीसा की कंधमाल हल्दी को जीआई टैग मिला है। देखिए यही दो राज्य हैं जो कि हल्दी प्रोडक्शन में क्या कर रहे हैं, मुख्य निभा रहे हैं। काजू केरला और महाराष्ट्र, ठीक है।
चलो अब हम बात करें निर्वाह खेती, सब सबसिस्टेंस फार्मिंग क्या होती है। इस तरह की खेती क्या होती है, जमीन के छोटे टुकड़ों पर की जाती है, जमीन के छोटे टुकड़ों पर की जाती है। इस तरह की खेती में आधे औजार मतलब पुराने औजार, परिवार समुदाय का श्रम इस्तेमाल करते हैं। परिवार के लोग मिलकर खेती कर लेंगे। आधे औजार हैं, बैलगाड़ी है ना, वो हल वल नहीं चलाते, प्रयोग किए जाते हैं। निर्वाह खेती सिर्फ जीवन निर्वाह के लिए खेती करना है, ज़्यादा पैसा नहीं कमाना, इतना पैदा कर लें कि उससे हम हमारे घर के लोग क्या भर जाए, पेट भर जाए। यह खेती मुख्य रूप से मानसून पर आधारित होती है और जमीन की प्राकृतिक उर्वरता पर निर्भर करती है। क्यों? पैसे ही नहीं है, कैसे उर्वरक डालेंगे ना, इसलिए जो ऊपर से बारिश बरसात हो गई हम वही क्या कर लेंगे, खेती कर लेंगे। ठीक है, देखो किसी विशेष स्थान की जलवायु को देखते हुए किसी फसल का चुनाव करते हैं कि नहीं भाई यहाँ की जलवायु ऐसी है कि आराम से क्या कर पा रहे हैं हम, खेती कर पा रहे हैं, इसलिए आपने उस फसल का क्या कर लिया, वहां पर चुनाव कर लिया। समझ में आ गया? चलो कर्तन दहन तो अपन पढ़ चुके। आगे हम पढ़ते हैं बागवानी कृषि। बागवानी कृषि देख रहे हैं आप, टमाटर के टमाटर हो रहा है, उन्होंने आपने अलग टमाटर के बागान लगा लिए हैं। ठीक है, बागवानी कृषि के अंतर्गत ऐसी फसलें आती हैं जो लंबी अवधि की होती हैं, है ना। टमाटर तो खैर जल्दी उत्पादित हो जाता है, इसके लिए एक बहुत बड़े क्षेत्र की आवश्यकता होती है, ध्यान रखना। बागान, चाय के बागान देखें कितने बड़े बड़े होते हैं, ठीक है। इनमें रबर, चाय, नारियल, कॉफी, कोको, मसालों की क्या की जाती है, खेती की जाती है। कृषि के लिए बहुत अधिक पूंजी और श्रम की आवश्यकता होती है। एक एक करके चाय की पत्तियां तोड़ते हैं। अफीम की खेती इस तरीके की शामिल हो जाएगी। बागवानी देखो, ये एक होती है बागवानी हॉर्टिकल्चर, तो एक होती है बागानी। देखो बागान जो होते हैं वो बहुत बड़े क्षेत्रों में बागान, बहुत बड़े बड़े खेत होते हैं, उन्हें बागान कहा जाता है। और बागवानी मतलब आप बगीचों के माध्यम से आप खेती, बागवानी। और बागवानी आपके छोटे रूप में भी हो सकती है, लेकिन अगर बागानी कृषि कृषि की बात करूं बड़ी मात्रा में, ठीक है। बागवानी में क्या करते हैं, कई कंपनियां कॉरपोरेट घराने द्वारा बड़ी मात्रा में कृषि जमीन को लीज पर लेकर भी खेती की जाती है कि एक काम करो, चलो हम खेती कर रहे हैं, ये फसल हम, ये आप जमीन हमें किराए पे दे दो, लीज पे दे दो, जो प्रोडक्शन होगा उसका कुछ परसेंट आपको क्या कर दिया जाएगा, दे दिया जाएगा, पट्टे पर दे दी जाती है। ठीक है, जबकि बागवानी में क्या होता है, केवल एक फसल का उत्पादन कर रहे हैं, जबकि बागवानी में आप बहुत सारी चीजें उगा सकते हो। मान लो मैंने मटर उगा ली, करेले उगा लिए, भिंडी उगा ली, ये बागवानी है। और बागानी क्या होगी, एक किसी बड़े क्षेत्रफल में जब हम कोई विशेष फसल का उत्पादन करेंगे वाणिज्यिक दृष्टि से, जैसे कि चाय के बागान, या हम बात करें मसालों के बागान, ठीक है, चाय के बागान केरल, असम, कर्नाटक और महाराष्ट्र में एक ही फसल बोई जाएगी बाग बागान में। और बागवानी में आप कितनी भी बोलो बस, है ना। गहन कृषि अपन पढ़ चुके हैं।
क्या की जाती है? सघन कृषि होती है उत्पादन की वह प्रणाली जिसमें जमीन में अधिक परिश्रम, पूंजी, उर्वरक, कीटनाशक का प्रयोग करके अधिक उत्पादन किया जाता है। देखो ये कीटनाशक डाले जा रहे हैं, काफी मात्रा में हम क्या करेंगे, प्रोडक्शन को बनाएंगे। ठीक है, चलो आगे। भूमि पर एक वर्ष में कई फसलें बोई जाती हैं। भारत में घनी आबादी वाले क्षेत्रों में इस प्रकार की कृषि की जाएगी। कौन सी कृषि? सघन कृषि या गहन कृषि। ठीक है, चलो अब देखो सामान, इसमें देखो सामान्यतः 200% से अधिक शस्य गहनता वाला क्षेत्र गहन कृषि क्षेत्र माना जाता है। मतलब जितनी जगह आप उसमें पूरा का पूरा आप बो दें, दूर दूर नहीं बोना है, पास पास बोना है। ठीक है, स्थानांतरित कृषि एक बार देख लो, ये अपन पढ़ चुके थे, है ना। एक टुकड़े को छोड़ के दूसरे जगह चले गए हैं, वो स्थानांतरित कृषि है। इस तरीके की भूमि जला देते हैं। देखो जितने में ये जितना दिखने में क्रूशियल लग रही है ना, वास्तविकता में मृदा के लिए उतनी ही हानिकारक है, ठीक है, उतनी ही हानिकारक होती है ये। आगे अपन बात करें, आमतौर पर ये मैं वही बता रही हूँ, जो फसल छोड़ के गए हैं उसको इनका मानना है कि हम फसल छोड़ के जो जा रहे हैं, एक दो साल बाद, दस पाँच साल बाद ये हमारी भूमि तैयार हो जाएगी अगली फसल के लिए, तो ऐसा मानना होता है। लेकिन कितना वास्तविकता में सत्य होता है ये वो मिट्टी है, क्योंकि एक बार कोई चीज पूरी जल के खत्म हो गई तो उसे आप पहले जैसी नहीं बना, ठीक है। इतने कभी-कभी 40 से 50 अवधि के लिए आप छोड़ जाते हो उस टुकड़े को, है ना। फिर अब जैसे मान लो आपने जला गए, अपने आप कुछ खरपतवार उग जाएगी, फिर एक और आएंगे, फिर उसको थोड़ा और साफ सुफ करके फिर क्या करने लगेंगे, उस पर खेती करने लगेंगे। लेकिन पर्यावरणीय प्रभावों को देखते हुए भारत के कुछ हिस्सों पर इनमें प्रतिबंध लगा दिया गया है, ठीक है, प्रतिबंध लगा दिया गया है। जनजाति समूह द्वारा कंद एवं जड़ों वाली फसलों विकास करने के लिए अब बात कर रहे हैं कि भाई अब आप झूम कृषि ना करके क्या करें, उस फसल को नष्ट ना करके आप उसमें कुछ भी बोलो, खाली छोड़ दो, लेकिन उसे आप क्या मत करो, जलाओ मत, ठीक है। ये देखो अलग अलग इसमें नाम, ये मैं आपको बता चुकी थी, इनके अलग अलग नाम क्या कहते थे। छत्तीसगढ़ में बेवार या मध्य प्रदेश में भी बेवार कहते हैं, पेड़ा कहते हैं, पेड़ा, पोंडू जो पोंडू कहते हैं, पोंडू कृषि ये आंध्र प्रदेश, पेंडा कृषि, पेंडा या पोंडू ये कृषि कहते हैं आपके, कृषि आंध्र प्रदेश में कहते हैं, पूछा गया है। व्यापक कृषि, एक्सटेंसिव कृषि मैंने आपको बता दिया है। ज्यादा हम क्या करते हैं, खेती की जा रही भूमि के क्षेत्र के सापेक्ष श्रम, उर्वरक और पूंजी का छोटे इनपुट का प्रयोग करते हैं। सीधी बात है, गहन कृषि के विपरीत व्यापक कृषि हम क्या करना चाह रहे हैं, इस पद्धति में विस्तृत क्षेत्र में मशीनों द्वारा यांत्रिक विधि से खेती की जाती है। यांत्रिक विधि से हम क्या कर रहे हैं, खेती कर रहे हैं। मानव श्रम कम लगेगा, ज्यादा से ज्यादा यंत्रीकरण होगा, ठीक है। तो इसमें क्या होगा, प्रति व्यक्ति उत्पादन बहुत ज्यादा हो रहा है, जितने व्यक्ति लगे थे उत्पादन ने बहुत ज्यादा कर लिया, क्यों? क्योंकि आपने मशीनरी का यूज किया। ठीक है। कम जनसंख्या वाले क्षेत्रों में क्या करेंगे भाई, लेबर ही नहीं है तो क्या करोगे आप, इस तरीके की खेती करोगे, जैसे अमेरिका जैसे, है ना। वो गहन आप व्यापक कृषि में क्या करते थे, ज्यादा श्रम लगाया आपने, है ना, ज्यादा से ज्यादा श्रम लगा रहे थे, ज्यादा जनसंख्या थी गहन कृषि में। और व्यापक कृषि में क्या है, जनसंख्या कम है, कम लेबर है, लेकिन मशीनरी ज्यादा है। देखो उर्वरक भी कम है, पूंजी के छोटे इनपुट का प्रयोग कर रहे हैं, पूंजी कम लगाई लेकिन ज्यादा मशीनरी लगा ली हमने, ठीक है, तो ज्यादा प्रोडक्शन कर लिया, करना तो प्रोडक्शन है ज्यादा, ठीक है। वाणिज्यिक कृषि अपन पढ़ चुके हैं। तो अब सूखी भूमि की खेती, ये देख लो सूखी खेती क्या होती है, तो इसको जरा, इस प्रकार की खेती देश के शुष्क एवं रेगिस्तानी क्षेत्रों में की जाती है। भारत में इस प्रकार की खेती को उत्तर पश्चिमी और मध्य प्रदेश, जो बीच बीच का जहां जहां पानी नहीं है, मध्य प्रदेश का ये वाला क्षेत्र हो गया, राजस्थान का ये ना, इसके अंतर्गत क्या ज्वार बाजरा मटर बोई जाती है, क्योंकि इनको क्या लगता है, कम पानी की आवश्यकता होती है। था ज्वार बाजरा में नहीं होती, ठीक है। अच्छा, अगली खेती होती है गीले भूमि की खेती, मतलब नमी स्थान वाले में या ज्यादा बारिश वाले एरिया में ये खेती की जाती है। मानसून में जहाँ ज्यादा बारिश हो, बाढ़ आए वहां पर, जैसे कि ज्यादा पानी कौन कौन सी फसलें लगता है, चावल, जूट, गन्ना। इसलिए तो यूपी में पानी बहुत है, गन्ना वहां, आप मध्य प्रदेश के सूखे क्षेत्रों में गन्ना नहीं कर सकते। तभी तो गन्ना इतना रसीला होता है, क्योंकि कहीं ना कहीं इसमें क्या है, पानी है अंदर, समझ रहे हैं। गन्ना, जूट, चावल, इनमें क्या होती है, ज्यादा पानी लगता है। जो बाढ़ वाले इलाके हैं या नमी वाले स्थान है, वहां पर ये खेती की जाती है। वेस्ट बंगाल आप देखेंगे खाने वाला क्षेत्र है, मतलब पानी तो यहाँ पे क्या होगा, मिल है। भारत में प्राय अच्छी तरह से सिंचित क्षेत्रों में ये खेती की जाती है, ठीक है। चावल हो गया है ना। अब आती है एक्वापोनिक्स कृषि, मतलब अब आप जल में क्या करेंगे, फसलें उगाएंगे। अब आपको मिट्टी की जरूरत भी नहीं है इसमें, जो मिट्टी, जो पौधों को पोषक तत्व चाहिए थे, आप वो जल के माध्यम से क्या करेंगे, प्रोवाइड कराएंगे। इस तकनीक में पानी के टैंकों या छोटे तालाबों को तैयार किया जाता है, इसमें मछलियों को रखा जाता है। अब सुनना, ध्यान सुनना, मछलियों के मल में जो उपस्थित है एमी अमोनिया, अमोनिया जो मछलियों, क्योंकि समय ने बताया था मल में, यूरिन में अमोनिया होता है, तो मछलियां रख ली, मछलियों से जो अमोनिया मिला वो किसका प्रयोग करेगा, इनमें नाइट्रोजन की भरपूर्ति करेगा।
ठीक है, मात्रा में वृद्धि होती है। इस पानी को तैयार करके क्या, क्या किसमें डाल दिया जाता है, उन टैंकों में डाल दिया जाता है, टैंकों में डाल दिया जाता है। इस टैंक में मिट्टी की जगह प्राकृतिक फिल्टर का प्रयोग किया जाता है, नेचुरल फिल्टर लगाए जाते हैं, ठीक है। और पौधे जो होते हैं मिट्टी की जगह पानी से क्या करते हैं, पोषक तत्वों को हैं। इन पानी को रेगुलेट किया जाता है कि पानी सड़ ना जाए, प्राकृतिक फिल्टर लगाए जाते हैं। ऐसे कई जाती हैं जिससे पानी क्या हो, ऐसे कई बैक्टीरिया डाले जाते हैं जो क्या कर सकें, पानी के जो उसमें गंदे तत्व थे उसको सही कर पाए। ठीक है जी, करें। ओके, सो यहाँ पे आपको एक्वापोनिक कृषि समझ में आ गई, एक्वापोनिक्स कृषि समझ में आ गई। अब नेक्स्ट क्लास में हम जो देखने वाले हैं वो कुछ कृषि की जो आपके राष्ट्रीय स्तर की योजनाएँ थी वो कृषि की समस्याएँ देखेंगे, कृषि का भारत में क्या अभी वर्तमान सीन है, कितना क्या कंट्रीब्यूट कर रही है, थोड़ा सा economy पर्सपेक्टिव से मैं आपको थोड़ा सा समझा दूंगी, ठीक है। तो इस पे आप काम ये करना है आपको इस टॉपिक को पढ़ने के बाद प्रीवियस ईयर questions देखें, क्या ज्योग्राफी से कृषि के क्या क्या क्वेश्चन पूछे गए हैं, आपको थोड़ा सा काम इस पे करना है, या प्रीलिम्स में कैसे क्वेश्चन पूछे गए हैं, थोड़ा सा काम आप इस पे करेंगे, ठीक है। आज की क्लास में इतना ही। नेक्स्ट क्लास में आ, मैं आपको कृषि का टॉपिक पूरा करवा दूंगी, कुछ फूड प्रोसेसिंग का जो थोड़ा सा बच गया था वो पोर्शन भी मैं आपको क्या करवा दूंगी, पूरा करवा दूंगी। यहाँ पे आपका प्रीलिम्स का ज्योग्राफी का सिलेबस पूरा होता है। दो यूनिट्स जो कि आपका डिजास्टर मैनेजमेंट वाली यूनिट है और नेक्स्ट जो आपकी यूनिट आती है जीआईएस जीपीएस वाली, वो हम नेक्स्ट हम आगे की क्लासेस में करेंगे। अच्छा, मैं आपको एक काम और दे रही हूँ, जो काम आपको करना है। हमने आपदा प्रबंधन वाला टॉपिक जो हमारा अगला होने वाला है, इसमें कुछ प्राकृतिक आपदाएं आने वाली हैं, है ना, चक्रवात, बाढ़, ये सब। तो मैंने आपको जब वर्ल्ड ज्योग्राफी में ये पढ़ाया था, चक्रवात, बाढ़, है ना, दावानल की आग, ये सब जो पढ़ाया था, एक बार अब अपने नोट्स उठा के या जो पीडीएफ डली थी अब एक बार आप उठा के रिवाइज कर लें, क्यों? क्योंकि यही कारण ये सब चीजें रिपीट होने वाली है, है ना। तो आज आप कृषि वाला टॉपिक अच्छे से कर लें, कल की क्लास में एक बार मैं आपको कृषि पूरा कराऊंगी, उसके बाद अपन देखेंगे डिजास्टर मैनेजमेंट वाला टॉपिक, ठीक है। सो थैंक यू क्लास, मिलते हैं अपन कल की क्लास में। चलिए जी।